हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज मैं आपके लिए लेके आ गई हूँ फिर से एक बहुत ही काम की वीडियो। इसमें मैंने कुछ ऐसे टिप्स शेयर किए हैं जिससे आपके काम तो आसान होंगे ही, साथ ही साथ ढेर सारे पैसे भी बचेंगे, मेहनत भी। तो चलिए बिना देर की वीडियो शुरू करते हैं। यहाँ मैंने लिया है सेव, और सेव को देखिए हम ठीक तरह से ना रखें तो सेव बहुत जल्दी ख़राब हो जाते हैं, अंदर में पीलापन हो जाता है और इसका जो फ्लेवर वो है वो चेंज हो जाता है, बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। और इसको हम कैसे लंबे टाइम तक रखें, तो आपको क्या करना है, कोई भी आप टेलकम पाउडर ले लीजिए और थोड़ा-थोड़ा आप इस पर डाल दीजिए। फ्रेंड्स ये बहुत ही यूज़फुल ट्रिक है। देखिए क्या होता है कि जब भी हम ये सेव लेके आते हैं तो उस पर कुछ ऐसी दवाइयाँ डाली हुई होती है जिससे क्या है कि एप्पल ख़राब नहीं होता है। तो आपको क्या करना है कि ये आपको टेलकम पाउडर डाल लेना है ताकि क्या है कि ये अच्छे से फ्रेश बनी रहे। और जब भी आप खाने में इसका यूज़ करें तो अच्छे से इसको धो के वॉश करके ही खाना है। फ्रेंड्स इस बात का आप ज़रूर से ध्यान रखिएगा और हो सके तो आपके पास जो पोंस वाला पाउडर है वही इसमें डालना है, क्योंकि उसमें कोई ऐसा केमिकल वगैरह कुछ नहीं होता है तो वो हमारे लिए कोई नुकसान भी नहीं करता है। तो अब देखिए अच्छे से इसको लगा देना है इस तरह से। और फ्रेंड्स आप यकीन करोगे कि महीने भर तक आप इसको चला सकते हो, बिल्कुल भी ये सेम ख़राब नहीं होते हैं।
तो चलिए देख लेते हैं हमारा अगला usefultips.
हमारे पास पॉलीथीन तो बहुत सारी पड़ी होती है, लेकिन हम सही तरीके से इसका इस्तेमाल नहीं करते हैं, क्योंकि अगर ये फट जाती है तो हम इसको बेकार समझकर फेंक देते हैं। लेकिन अगर आप ये वाली जब वीडियो देखोगे तो आपको बहुत ही पसंद आएगी। करना क्या है कि अगर आपके पास फटी हुई भी पॉलीथीन है वो भी आप ले सकते हो। तो देखिए थोड़ा एक साइड में ये फटा हुआ है तो मैं इसको डाल लेती हूँ अपने हाथ में। डालने के बाद इसमें हमें ऊपर लगा लेना है सॉक्स, कोई भी पुराना सॉक्स यहाँ पे आप ले सकते हो। लेने के बाद हमें क्या होता है कि अगर हम वॉश बेसिन को साफ़ करते हैं या फिर कोई भी ऐसे बर्तन वगैरह कुछ साफ़ करते हैं तो हमें बहुत ज़्यादा झंझट लगता है, या फिर हमारे कोई हाथ में साबुन से रिएक्शन होता है तो भी ये बहुत ही काम आने वाला है। और देखिए जब भी हम इस तरह के कोई बर्तन वगैरह कुछ भी साफ़ करते हैं तो हमारे साबुन बिल्कुल हाथ में नहीं लगता है। तो बहुत बढ़िया ये टिप है, इस तरह से आप यूज़ कर सकते हो। और अभी सर्दियाँ भी आने वाली है तभी ये आपके बहुत ही काम आने वाली टिप्स है, तो ज़रूर इसको ट्राई करिएगा। तो देखिए फ्रेंड्स बिल्कुल भी हमारे हाथ में नहीं लगी है और अच्छे से वॉश बेसिन साफ़ हो चुका है। तो इस तरह से हम वॉश बेसिन को, बर्तनों को साफ़ कर सकते हैं। तो देखिए मैं अपने हाथ से ये सॉक्स निकाल के आपको दिखाती हूँ कि साबुन हाथ पे बिल्कुल भी नहीं लगता है, ना पानी, एकदम सूखा सूखा है। तो ट्रिक अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें। तो चलिए देख लेते हैं हमारा अगला usefultips. हमारे पास देखिए बच्चों के पास जो पेन होते हैं ख़राब हो जाते हैं तो उनके ये रीड होते हैं वो ऐसे पड़े होते हैं, तो इनका हम बहुत ही बढ़िया से यूज़ कर सकते हैं। तो हम देखिए अगर हमारे पास क्लॉथ पिन ना हो तो हम ये रीड का यूज़ कर सकते हैं। बिल्कुल भी कपड़े इधर उधर नहीं उड़ेंगे। अगर आपको ये टिप अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें। तो चलिए देख लेते हैं हमारा अगला यूज़फुल टिप्स। तो यहाँ मैंने एक पेन का रीड और ले लिया है और देखिए इस पर मैं लगा देती हूँ डबल साइडेड टेप और इसका हम यूज़ करेंगे जहाँ पर हमें ज़रूरत होती है, जैसे कि हमें कोई चाबी लगाने के लिए या फिर कोई ऐसी चीज़ जैसे कि नेल कटर, कुछ भी हम इसमें लगा सकते हैं। तो है ना बहुत ही यूज़फुल ट्रिक, ज़रूर उसको ट्राई करिएगा। तो चलिए देख लेते हैं हमारा अगला यूज़फुल टिप्स। तो होता क्या है फ्रेंड्स, जब भी हम सिलेंडर लेके आते हैं तो आपने देखा होगा कि सिलेंडर इतना ख़राब रहता है और फिर हम किचन में लगाते हैं तो किचन इससे और ज़्यादा ख़राब लगता है और फिर हम सोचते हैं कि ये जल्दी से ख़त्म हो और इसको हम दे कोई अच्छा सा देख के सिलेंडर लाए। तो फ्रेंड्स इससे तो अच्छा है कि कोई भी हम वेस्ट जो कपड़ा होता है वो ले लीजिए और थोड़ा सा आप उसको गीला करके और अच्छे से सिलेंडर को पोंछ लीजिए। फ्रेंड्स कितना बढ़िया ये तरीका है। देखिए इससे ये होता है कि एक तो सिलेंडर साफ़ सुथरा रहेगा और बाहर से जब हम लेके आते हैं सिलेंडर को तो न जाने इस पर कितने हाथ लगे होते हैं, कुछ कीटाणु भी इस पर लगे होते हैं, तो वो आप इस तरह से साफ़ कर सकते हो। थोड़ा सा इसमें क्या है कि कोई शैम्पू वगैरह डाल के अच्छे से इसको पोंछ लीजिए। फ्रेंड्स आपको ये टिप अजीब लगती होगी, लेकिन ये अगर हम गौर से देखें तो बहुत ही यूज़फुल है, क्योंकि किचन में अगर हम साफ़ सुथरे जो सामान होते हैं वो रखेंगे तो हमारे लिए सही रहता है, क्योंकि इस पे न जाने कितने हाथ लगे होते हैं, बाहर से ये आता है तो इसमें कीटाणु भी ऐसे होते हैं तो पता नहीं चलता है। तो ये एक छोटा सा हम काम कर सकते हैं। इससे देखिए एक सिलेंडर की जो गंदगी है वो भी निकल जाती है और जब भी हम किचन में रखते हैं तो किचन क्या है थोड़ा यूनिक लगता है, सुंदर दिखने लगता है। तो है ना बहुत ही यूज़फुल ट्रिक। इस टिप्स को आप ज़रूर ट्राई करिएगा, क्योंकि मैं जब भी सिलेंडर लेके आते हैं तो मैं इसको ज़रूर से साफ़ करती हूँ, तो इसीलिए मैंने आपके लिए शेयर किया है। तो देखिए फ्रेंड्स कितना बढ़िया ये दिख रहा है। जो पहले देखिए मैंने दिखाया था उसमें और अब में आप देख सकते हो। तो फ्रेंड्स थोड़ी सी हाथ की मेहनत है, लेकिन हम दो महीने तक इसको साफ़ सुथरा रख सकते हैं, क्योंकि ऐसे तो है नहीं कि ये एक दो दिन में खाली हो जाएगा और फिर हम इसको दे देंगे। तो ये देखिए एक महीना भी चलता है, दो महीने भी चलता है। तो इस तरह से अगर हम साफ़ सुथरा करके रखेंगे तो ये एक अपनी सी चीज़ हमें लगती है। तो है ना बहुत ही यूज़फुल ट्रिक। और फ्रेंड्स अगला मेरा टिप होगा, देखिए क्या होता है कि सिलेंडर के पास देखिए चूहे बहुत ज़्यादा घूमते रहते हैं, उससे कभी कभार क्या होता है कि इसकी जो पाइपलाइन होती है वो कट कर देते हैं और बहुत ज़्यादा हमें नुकसान भी होता है। और थोड़ा सा अगर उसमें छेद या लीकेज कर दे तो हमें पता नहीं होता है कि गैस कहाँ से निकल रही है। तो इस तरह से गैस क्या है वेस्ट होती रहती है। तो फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए एक बहुत ही बढ़िया सा तरीका लेके आई हूँ चूहों को भगाने के लिए। करना क्या है कि हमें लेना है चाय पत्ती, और ये जो चाय पत्ती होती है वो बहुत ही बढ़िया काम करती है चूहों को भगाने के लिए।
तो देखिए यहाँ मैंने चाय पत्ती डाला है और अब हम डालेंगे गेहूँ का आटा। आप चाहे तो मैदा भी डाल सकते हो या फिर आप बेसन भी डाल सकते हो इसकी जगह पे। तो यहाँ देखिए मैं गेहूँ का आटा ही ले रही हूँ, क्योंकि चूहों को कनेक्ट करने के लिए गेहूँ का आटा बहुत ही ज़्यादा बेस्ट रहता है और उसकी जो स्मेल करके ही चूहे क्या है आते हैं उसके पास उसको खाने के लिए। तो यहाँ देखिए मैंने गेहूँ का आटा डाल दिया है। अब मैं थोड़ा सा डाल देती हूँ पानी। पानी हमें थोड़ा थोड़ा करके ही डालना है, नहीं तो देखिए ये नरम हो जाता है, लिक्विड टाइप में हो जाता है, तो वो हमें नहीं चाहिए, हमें एकदम डो की तरह चाहिए। तो यहाँ देखिए आप देख सकते हो मैंने सीधा ही डाला था तो थोड़ा सा पानी इसमें ज़्यादा हो गया है। अब मैं थोड़ा गेहूँ का आटा और डाल देती हूँ, क्योंकि मैंने चाय पत्ती बहुत ज़्यादा लिया था, तो इसलिए क्या है कि हम आटा इसमें और मिक्स कर सकते हैं। और फ्रेंड्स इस बात का भी आपको ध्यान रखना है कि आप क्या है कि अगर चाय पत्ती एक चम्मच ले रहे हो तो आटा डेढ़ चम्मच या फिर दो चम्मच भी ले सकते हो। तो ज़्यादा हमें आटा नहीं मिलाना है, ना ही हम इसमें कम मिलाएँगे। तो इस बात का थोड़ा आपको ध्यान रखना है, तभी क्या है कि अच्छा रिजल्ट मिलेगा आपको। अब देखिए अच्छे से हम इसको मिक्स कर लेंगे और एक डो की तरह इसको तैयार करना है। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, क्योंकि ये जो टिप्स है ये बहुत ही काम की है सभी के लिए। साफ़ सफाइयों के काम चल रहे हैं और अगर चूहे इधर उधर घूमेंगे तो हम साफ़ सफाई नहीं कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स इसी बातों को मैंने ध्यान में रखते हुए ये मैंने घरेलू नुस्खा भी बताया है चूहों के लिए, क्योंकि जो छोटे-छोटे हम काम करते हैं उसके अगर साथ में कुछ टिप्स ऐसे भी डाल दें जो हमारे लिए और भी ज़्यादा यूज़फुल रहती है, तो ये बहुत ही काम आती है। ये वाला जो घरेलू नुस्खा है ये बहुत ही बढ़िया रिजल्ट देगा। तो अब देखिए हमें एक डो की तरह इसको तैयार कर लिया है। करने के बाद छोटी-छोटी लोइयाँ हम इसकी कट करेंगे। तो यहाँ देखिए मैं इतना इतना इसको ले ले रही हूँ। तो छोटे-छोटे हमें क्या है कि बोल बनाने हैं, तो हमें इस तरह से लेने हैं। अगर आपको थोड़ा बड़ा रखना है तो भी आप रख सकते हो, या फिर आपके ज़्यादा चूहे हैं तो छोटी छोटी बोल भी आप बना के डाल सकते हो। तो फ्रेंड्स अब देखिए होता क्या है कि जो हमने चाय पत्ती डाला है वो क्या है कड़वापन होता है और चूहों को बिल्कुल भी पसंद नहीं रहता है कि उसके पेट में कुछ ऐसा कड़वापन जाए। तो वो क्या है कि आटा समझकर इसको खाएंगे और खाने के बाद जो हमने चाय पत्ती मिलाया है उसकी वजह से वो तुरंत घर छोड़ के चले जाएंगे। फ्रेंड्स ये बहुत ही बढ़िया तरीका है, आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। अब देखिए जितने भी बाउल हैं हमें एकदम गोल इसको बना लेना है और बनाने के बाद चलिए हम इसका यूज़ कैसे करेंगे, कैसे हमें इसको लगाना है ताकि क्या है कि चूहे इसको खाकर तुरंत भाग जाएंगे। तो फ्रेंड्स बहुत ही बढ़िया आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो चलिए इसको लगाते हैं। तो यहाँ पर देखिए सिलेंडर के पास में बहुत ज़्यादा चूहे आते हैं, तो वहाँ पर हमें एक एक गोली करके लगा देना है। तो यहाँ देखिए मैं एक गोली को थोड़ा चपटा कर ली हूँ और जहाँ पर ऊपर की साइड है वहाँ पर आपको एक गोली रख देना है, क्योंकि कभी कभार क्या होता है कि जो पाइप लगा होता है ऊपर की साइड में, तो पाइप पाइप करके वो ऊपर चूहे आते हैं, तो आपको यहाँ पे एक लगाना ज़रूरी है। अब देखिए एक एक हम कॉर्नर पे लगा देंगे और आप देखिए इसके पास में भी लगा देंगे ताकि क्या है कि चूहे को ऊपर चढ़ने का जगह ना मिले। तो इस तरह से आपको क्या है कि ये लगा देना है। तो फ्रेंड्स बहुत ही बढ़िया तरीका है। तो आज की अगर ये वीडियो आपको थोड़ी सी भी यूज़फुल लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपको आज की इस वीडियो में सबसे यूज़फुल टिप्स कौन सी लगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही यूज़फुल वीडियो के साथ। बाय बाय, ठीक है।